प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज राजधानी दिल्ली स्थित भारत मंडपम में आपदा प्रतिरोधी बुनियादी ढांचे पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2024 को संबोधित किया। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि पिछले कुछ वर्षों में सीडीआरआई की वृद्धि प्रभावशाली रही है। हम 2019 से एक लंबा सफर तय कर चुके हैं। यह अब उनतालीस देशों और सात संगठनों का वैश्विक गठबंधन है। यह भविष्य के लिए अच्छा संकेत है। पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा कि हम सभी ने देखा है कि प्राकृतिक आपदाएं लगातार और अधिक गंभीर होती जा रही हैं। उनके कारण होने वाली क्षति आमतौर पर डॉलर में बताई जाती है, लेकिन लोगों, परिवारों और समुदायों पर इसका वास्तविक प्रभाव इन आंकड़ों पर से परे है। बेहतर कल के लिए हमें आज लचीले बुनियादी ढांचे में निवेश करना चाहिए। लचीलेपन को नए बुनियादी ढांचे के निर्माण में शामिल करने की जरूरत है। आपदा के बाद स्वाभाविक रूप से राहत और पुनर्वास पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। पीएम मोदी ने कहा कि यह खुशी की बात है कि सीडीआरआई की ध्यान वैश्विक दक्षिण पर भी है। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के दौरान एक महत्वपूर्ण कदम उठाया गया। चर्चा के केंद्र में वित्त पोषण के साथ एक नया आपदा जोखिम न्यूनीकरण कार्य समूह बनाया गया था। सीडीआरआई के विकास के साथ साथ ऐसे कदम दुनिया को एक लचीले भविष्य की ओर ले जाएंगे।